शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। मैं पायल सैनी अपने YouTube चैनल आज के उपाय में आपका स्वागत करती हूँ।
16 जुलाई से सीहोर में सावन शिव महापुराण की कथा शुरू हो चुकी है। आज कथा का पहला दिन है। आज की कथा में पूज्य गुरुजी द्वारा जो भी उपाय और महत्वपूर्ण जानकारियाँ बताई गई है वो आज इस वीडियो के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ। आज की कथा के उपाय जानने और समझने के लिए वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। आज की कथा का पहला उपाय उनके लिए है जो मदिरापान में, व्यसन में, वेश्यावृत्ति में या किसी बुरी आदत में डूबे हों। यदि आपका भी बेटा या पति शराब में डूबा है, जुए की आदत लगी है, वेश्यावृत्ति में लगा हुआ है, किसी बुरी आदत का आदी है या किसी दूसरी औरत के चक्कर में है, गलत संगत में है, तो आपको भी ये उपाय अवश्य करना चाहिए। इस उपाय के लिए आपको पांच शमी पत्र, पांच बेलपत्र, पांच बेर के पत्ते लेना है। अब अब बेर के पत्तों पर लाल चंदन, बेलपत्र के पत्तों पर पीला चंदन लगाना है। शमी के पत्तों पर कोई चंदन नहीं लगाना है। इसके बाद ये पत्ते शिवलिंग पर सबसे पहले लाल चंदन वाला बेर का पत्ता चढ़ा दीजिए। अब पीले चंदन वाला बेलपत्र का पत्ता चढ़ा दीजिए और आखिरी में पांचों शमी पत्र चढ़ा दीजिए। इसके बाद ये सभी पत्ते वापस उठाकर लेकर बेलपत्र के पेड़ के नीचे जाकर चढ़ा दीजिए। अब उन पत्तों के ऊपर एक लोटा जल अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर चढ़ा दीजिए। उसके बाद उन पत्तों में से केवल पीले चंदन लगे बेलपत्र के पांचों पत्ते उठाकर वापस लेकर घर आ जाइए। अब वो बेलपत्र 21 दिन तक अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर जिस व्यक्ति को बुरी आदत छुड़वाना है उसे आपको वो खिलाना है। आप चाहें तो प्रसाद के रूप में या किसी वस्तु के साथ मिलाकर थोड़ा-थोड़ा उस व्यक्ति को खिला सकते हैं। यदि ये उपाय आपने कर लिया तो आपका पति या बेटा जिस भी बुरी आदत में है वो उसकी आदत छूट जाएगी। आपको ये उपाय श्रावण महीने की अष्टमी के दिन करना है। आप ये उपाय कृष्ण पक्ष की अष्टमी और शुक्ल पक्ष की अष्टमी दोनों ही अष्टमी के दिन कर सकते हैं। आज की कथा का दूसरा उपाय पितरों की शांति के लिए है। यदि आपके घर में अधोगति में मर गया है, गर्भ में मर गया है या कुंवारी अवस्था में मर गया है, तो श्राद्ध पक्ष में उनकी तिथि के दिन ब्राह्मणों को भोजन अवश्य कराएं। ऐसा करने से आपके पितरों को शांति मिलती है, वे आपको कभी परेशान नहीं करते हैं। तीसरा उपाय घर के पितरों को मुक्ति दिलाने के लिए है। यदि आपके घर में कोई अधोगति में मर गया है, गर्भ में मर गया है या कुंवारी अवस्था में मर गया है, तो सावन की पंचमी के दिन कावड़ जल यानी कि अपने हाथ में दो जल के लोटे लेकर शिवलिंग पर जल एक धार बनाकर समर्पित करना है। आपके घर में से कोई भी व्यक्ति ये उपाय कर सकता है। यदि आप सावन महीने की पंचमी के दिन कावड़ जल चढ़ाते हैं तो उससे आपके घर के पितरों को मुक्ति मिल जाती है। चौथा उपाय चौथा उपाय उनके लिए है, यदि आपके घर के पितर पितरों में से कोई भी यदि सांप की योनि में है तो उन्हें मुक्ति मिल जाती है। नाग पंचमी के दिन शिवलिंग पर जल चढ़ाने से हमारे घर के अधोगति में मरे हुए, कुंवारी अवस्था में मरे हुए या गर्भ में मरे हुए किसी भी पितरों की यदि सांप की योनि है तो उन्हें सांप की योनि से मुक्ति मिल जाती है। यदि वे सांप की योनि में नहीं है और अभी अभी शांत हुए हैं तो उन्हें सांप की योनि प्राप्त नहीं होती है। पांचवा उपाय, यदि आपके घर में बार बार सांप निकलते हैं तो उसके लिए आपको ये उपाय करना चाहिए। आप सावन की पंचमी के दिन या नाग पंचमी के दिन ये उपाय कर सकते हैं। इस उपाय को कृष्ण पक्ष की पंचमी और शुक्ल पक्ष की पंचमी दोनों ही पंचमी में किया जा सकता है। इसके लिए आपको सावन की पंचमी या नाग पंचमी के दिन शिवलिंग पर एक शमी पत्र आस्तिक मुनि का नाम लेकर चढ़ा दीजिए। उसे फिर वापस उठाकर अपने घर के दरवाजे पर कहीं भी रख दीजिए, या यदि रखने की जगह नहीं है तो आप कहीं दरवाजे पर लटका भी सकते हैं। ऐसा करने से घर में या घर के गार्डन में कभी सांप प्रवेश नहीं करते हैं। आज की कथा में गुरुजी ने अखंड सौभाग्य के लिए कुछ जरूरी बातें बताई हैं जो इस प्रकार है। पहली, सावन के महीने में सौभाग्य या सुहाग की वस्तुएं दान करना चाहिए। ऐसा करने से आपका सौभाग्य अखंड रहता है। दूसरा, महिला को कभी भी हाथ में एक एक चूड़ियां नहीं पहननी चाहिए। सदैव चूड़ी के जोड़े पहनना चाहिए, जैसे आप दो दो चूड़ी पहन सकते हैं या चार चार चूड़ी पहन सकते हैं। तीसरा, महिला को सदैव बिछिया जुड़ी हुई पहनना चाहिए, एक एक या अलग अलग वाली बिछिया नहीं पहनना चाहिए। चौथा, सुहाग की सामग्री हमेशा बांस की टोकरी में ही रखकर दान दिया जाता है, क्योंकि बांस वंश की वृद्धि करता है, भाग्य की वृद्धि करता है और अखंड सौभाग्य का आशीर्वाद देता है।
Video को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। कमेंट में हर हर महादेव लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।